सप्ता भवी तो आज शुरू करते हैं पिना किसी बक्षोदी के दारू पीकर घर आता है और अपनी सप्ना से कहता है ये कमपनी वालोंने तो दिमाग खराब कर दिया है जानू इसके बाद सप्ना कहती है यार चिनता मत करो, तुम पहले खाना खालो और उसके बाद मेरी थुकाई करना यह सुनकर वो कमरे में चला जाता है अपनी गर्मी को शान्त करती है इसके बाद सुबह का सिन दिखाए देता है जिसमें सपना और अमित कही जा रहे होते है और इसमें दुसरा अक्टर देखते है जिसका नाम लालू सेट होता है जो सपना का दिवाना होता है और उसकी फोटो देखकर अपने हाथों से अपने हथियार को शान्त करता है और इसके बाद अमित सपना को लाला की दुकान पर छोड़ देता है और कहता है हमारे खाने पीने का समान लेकर घर चली जाना तब सपना कहती है कि तुमने पिछले समान का पैसे भी नहीं दे लाला को तब वह कहता है दे दूंगा इसके बाद सपना के पास शर्मा जी आ जाते है और सपना से कहते है क्या हुआ तब सपना कहती है कुछ नहीं हुआ तुम सुनाओ तब शर्मा जी कहते हैं, जबसे मेरी पत्नी की मौत हुई है, जबसे मेरी हालत खराब हो गई है इसके बाद सपना लाला के पास आजाती है, और लाला सपना को देखकर पागल हो जाता है इसके बाद सपना उसको समान की पर्ची देती है और जब वह समान लेने को जुपती है तो उसका पल्लू गिर जाता है तब लाला उसको देखे लेता है फिर लाला अपने हाथों से नारंगी को दबाने लगता तब सपना समझे जाती है यह क्या दबाने की कोशिश कर रहा है और वो अपने पल्लू को ऊपर उथा लेती है और कहती है कि यह समान मेरे घर पर पहुंचा देना इसके बाद लाला समान लेकर घर पहुंच जाता है और सपना से कहता है ये समान कहाँ पर रखना है तब सपना कहती है रसुई में और वो अपना फोन सपना को देखकर रसुई में चला जाता है लाला उस फोन में ब्लू फिल्म चालू कर देता है कौन ही लोग जिसकी वजह से सपना की गर्मी जाग जाती है और लाला सोचता है कि सपना वीडियो देखकर मुझसे ठुकाई कर आई क्या सोच एरे तेरी और वही होता है सपना अपने हाथों से अपनी गर्मी को मिटान की कोशिश करती है अब लाला बाहर आ जाता है और वहस अपना से कहता है कि अब आप रहने दो यह हमें कर देता हूँ और लाला इसकी जोरदार ठुकाई करता है इसके साथ ही ये एपिसोर्ट खत्म हो जाता है तो दोस्तों अगर आपको सेक्सी कहानिया सुननी है तो डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंग पर क्लिक करो और अपनी जिन्दगी का आनंद लो हमारे दोनों चैनलों को सब्सक्राइब करें धन्यवाद